आजस्तान से बड़ी खबर आ रही है कि लगातार सचीन पाइलेट सुर्कियों में बने हुए हैं कभी मुख्य मंत्री चेरे को लेकर और कभी किसी और वजे से और कभी वजे सामने आती है कि मुख्य मंत्री का पाज सचीन पाइलेट को मिल सकता है तो खबी, खबर आती है कि जोर डोर से उनका स्वागत किया जा रहा है वही अब एक और खबर भी सामने आई है बठा दे कि जन सथापटी एक्सप्रेश ट्रेन से स्वाई मादूपूर जिले के गंगापूर सिटी रेलवे इस्टेशन पर पहुंचे है दरसल सचेन पाईलेट करोली जिले के एक नेजी गाउ में कारिकर में सिरकस्ट करने के लिए प्रेन से गंगापूर सिटी पहुंचे जहां सड़क मार्क से खुब पूरा के लिए पहुंचे सचीन पाइलेट ने गंगापुर सिटी डेलवे इस्टेशन पहुंचने पर कॉंग्रेस कारिकरता और गुद्र समाज के युवाओं ने सचीन पाइलेट का जोड़ात स्वागत भी किया और इस पर युवा कारिकरताओं में जबरदस्त उत्सा भी देखने को मिला सचीन पाइलेट जिंदाबाद के जमकर नारे भी लगाए खोड़ पूरा जाते समय उनका जगे जगे पर कारिकरताओं के द्वारा भव्य स्वागत भी किया गया निजी कारिकर में सिरकस्त करने बाद सचीन पाइलेट ये पुलिस प्रसासन के द्वारा सुरक्सा के पुखता इंतजाम भी किये गए थे लेकिन बेर के चलते विवस्ता बनाए रखने को लेकार उनको भी करी मेनत करनी पड़ी सुतरों से मिली जानकारी के अनुसार बता दे कि अब सचीन पाइलेट को लेकर कॉंग्रेस पार्टी में मंतन सुरू हो चुका है और बताया जा रहा है कि अब राजस्तान में सचीन पाइलेट मुख्यमंतरी का चेरा हो सकते हैं देश तरह से सुनिया गांदी से सचीन पाइलेट की मुलाकात हुई है उसके बाद अब खयास लगाए जाने लगे है कि सुनिया गांदी सचीन पाइलेट को राजस्तान में मुख्यमंतरी का चेरा गोशित कर सकती है देखते हैं आगे क्या कुछ होता है ये तो अब आने वाला वक्त बताएगा दोस्तो वीडियो को शेर चेनल को सब्सक्राइब जुरूर करें धन्यवाद